अगर आप दूसरों को खुश रखने वाला इंसान है तो मतलब कि आप हमेशा ही अपने से पहले दूसरों की खुशियों का ख्याल रखते हैं। हो सकता है कि आप हर एक काम के लिए दूसरों की हामी का इंतज़ार किया करते हैं या फिर हर चीज़ दूसरों को देना सीखे हो, पर हर बात में दूसरों के बारे में सोचना बंद कर दो। इसमें एडजस्ट होने में कुछ समय लग सकता है, लेकिन ये मुश्किल नहीं है। इन tips को अपनाए। नंबर एक, अगर आपके मुंह से हर काम के लिए हमेशा ही हाँ निकलता है, फिर भले ही आप वो करना चाहते हैं या नहीं, या फिर उसकी वजह से आपको स्ट्रेस हो रहा हो, तो फिर आप ना बोलना शुरू कर दे। यानी सिस्टमेटिक वे में, एकदम गुस्से में नहीं, कुछ बहाना दे दीजिए और ना बोल दीजिए। नंबर दो, अगर आपकी आदत अपनी आवाज़ उठाने की बजाय दूसरों की मर्जी के अनुसार चलने की है, तो फिर अपने लिए बोलना सीखे। नंबर तीन, अगर आप किसी की मदद करने के लिए हामी भरते हैं तो एक लिमिट सेट कर ले। नंबर चार, अगर आप दूसरों का ख्याल रखते हुए अपना ध्यान रखना नज़रअंदाज करते जाते हैं, तो अपनी हेल्थ का ध्यान रखने के लिए हर दिन से कुछ समय ज़रूर निकालें। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे Like, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबा दें। मैं हूं DrAshitJalui, आपका डेस्टिनी डॉक्टर। गए तीस वर्षों से मैंने हज़ारों लोगों को मेरी ZPR technology द्वारा टेन एक्स ग्रो करने में मदद की है।